नमस्कार, रेसिपी मंत्रा में आप सबका स्वागत है। आज हम बनाएँगे उबले हुए आलू के पकौड़े और इस आलू के पकौड़े को आज हम बिल्कुल बिहारी स्टाइल में बनाएँगे, जैसा कि लोग बिहार में बना के खाते हैं। तो चलते हैं फटाफट से इस रेसिपी को बनाने के लिए।
सब्सक्राइब बटन दबा के मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक बटन दबा के मेरे वीडियोस को लाइक करें और हाँ, बेल आइकन ज़रूर दबाएँ ताकि आने वाले सभी लेटेस्ट वीडियो को आप सबसे पहले देख सकें।
आलू के पकौड़े बनाने के लिए सबसे पहले हम आलू का जो मिश्रण है वो बना के तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई ले लिया है और अब हम इसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच सरसों का तेल। तेल को अच्छे से गर्म कर लेंगे। तेल हमारा गर्म हो गया है और यहाँ पे मैं डाल रही हूँ एक चम्मच पचफोरन। पचफोरन आसानी से मार्केट में मिल जाता है और अगर आपके पास नहीं है तो आप जीरा, सौंफ, मेथी, अजवाइन, मंगरेल सबकी मात्रा को बराबर करके घर में भी पचफोरन बना के डाल सकते हैं। तो पचफोरन हमारा चटकने लगा है। तो यहाँ पे मैं डाल रही हूँ पाँच से छः छिली हुई लहसुन की कलियाँ। थोड़ा सा अदरक मैंने यहाँ पे कद्दूकस करके डाला है, आधा इंच से थोड़ा सा कम मैंने अदरक यहाँ पे डाला है कद्दूकस करके। अदरक और लहसुन को हल्का सा भून लेंगे ताकि इसके जो कच्चेपन का टेस्ट है वो निकल जाए। अदरक और लहसुन हल्का सा भुन गया है और अब हम इसमें डालेंगे पाँच से छः बारीक कटी हुई हरी मिर्ची। मिर्ची आप अपने तीखे के अनुसार डाल सकते हैं क्योंकि कोई कोई मिर्ची थोड़ी ज़्यादा तीखी होती है। तो लहसुन हमारा भुन गया, अदरक भी हमारा भुन चुका है और हमने जो इसमें मिर्ची डाला है वो भी हल्का सा भुन गया है। तो यहाँ पे अब हम डालेंगे एक छोटे आकार का बारीक कटा हुआ प्याज और प्याज को हम मीडियम आंच पे तब तक भुनेंगे जब तक कि प्याज हमारी हल्की सी सुनहरी ना हो जाए और बीच-बीच में हम इसे चलाते रहेंगे ताकि प्याज कढ़ाई के तले से जले ना। प्याज हमारी हल्की सी भुन गई है, ये हल्की सी सुनहरी होनी शुरू हो गई है। तो बस प्याज को हमें इतना ही भुनना था। गैस का आंच अब हम बिल्कुल धीमा कर देंगे क्योंकि हम इसमें थोड़े से मसाले ऐड करेंगे। तो एक चौथाई से भी थोड़ा सा कम मैं यहाँ पे हल्दी पाउडर डाल रही हूँ, एक चौथाई लाल मिर्ची पाउडर। अगर आप तीखा खाना पसंद नहीं करते हैं तो आप लाल मिर्ची पाउडर ना डालें, लेकिन जो पकौड़े होते हैं वो थोड़े से तीखे चटपटे बहुत ही अच्छे लगते हैं, तो इसलिए मैं यहाँ पे थोड़ा सा लाल मिर्ची पाउडर भी ऐड कर रही हूँ। साथ ही साथ हम इसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच गरम मसाला पाउडर, जो हमारे स्टफिंग को बहुत ही अच्छा टेस्ट देता है। सभी मसालों को हल्का सा भून लेते हैं और गैस का आंच हम बिल्कुल धीमा ही रखेंगे क्योंकि सूखे मसाले हैं, तेज़ आंच पे भुनेंगे तो मसाले हमारे जल जाएंगे। तो सभी मसाले हमारे भुन चुके हैं। अब हम इसमें डालेंगे आलू। तो यहाँ पे मैंने तीन मीडियम साइज के उबले हुए आलू लिए हैं और आलू को उबाल के मैंने अच्छे से छील लिया है।
सभी चीज़ों के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे और आलू को मैंने यहाँ पे थोड़े बड़े पीसेस में रखा है क्योंकि हम इसे सभी चीज़ों के साथ अच्छे से भुनेंगे तो इसके जो पीसेस हैं वो छोटे हो जाएँगे। अभी तक हमने इसमें नमक नहीं डाला है तो स्वाद के अनुसार हम इसमें नमक डालेंगे। मैं यहाँ पे आधा चम्मच नमक डाल रही हूँ, आप अपने स्वाद के अनुसार नमक डालें। सभी चीज़ों के साथ इसे मिक्स कर लेते हैं और आलू को हम तीन चार मिनट अच्छे से भून लेंगे ताकि हमने जो इसमें मसाले डाले हैं उन सब का फ्लेवर हमारे स्टफिंग में अच्छे से आ जाए, यानी कि आलू का जो हमारा हम मिश्रण तैयार कर रहे हैं उसमें सभी चीज़ों का फ्लेवर अच्छे से आ जाए। तो लगातार चलाते हुए तीन चार मिनट भून लेंगे और आलू के जो बड़े पीसेस हैं वो भी छोटे हो जाएँगे इस प्रकार से दबा के भुनने से। आलू को मैंने पहले अच्छे से इसलिए नहीं मैश किया है क्योंकि हमें आलू को बिल्कुल मैश नहीं करना है। और ये हमारे आलू भुन के तैयार हो गए हैं तो लास्ट में थोड़ी सी बारीक कटी हुई हरी धनिया डाल देंगे, मिक्स कर लेते हैं। और अब हम गैस बंद कर देंगे और जो हमारा आलू का स्टफिंग है इसे एक दूसरे बर्तन में निकाल लेते हैं। आलू हमारा जब तक ठंडा हो रहा है तब तक हम इसके लिए मसाला तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने मिक्सी का जार ले लिया है। अब हम इसमें डालेंगे पंद्रह से बीस छिली हुई लहसुन की कलियाँ।
आधा चम्मच हम इसमें डालेंगे साबुत जीरा। पंद्रह से बीस मैंने काली मिर्च लिया है, इसे भी डाल देंगे। और ये मैंने बारह से पंद्रह हरी मिर्ची लिया है।
साथ ही साथ मैंने यहाँ पे लिया है थोड़ा सा चावल, और चावल को मैंने भिगो के 10 मिनट के लिए छोड़ दिया था ताकि ये आसानी से पिस जाए। और आप चाहें तो चावल के आटे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मैं इसमें चावल को भिगो के पीस रही हूँ। बहुत ही अच्छा हमारा पकौड़ा क्रिस्पी होता है। ऊपर से चार का ढक्कन लगा देते हैं और इसे पीस के तैयार कर लेते हैं। तो ये हमारा मसाला पीस के तैयार है। तो मसाले को एक तरफ रख देते हैं और बेसन का घोल तैयार कर लेते हैं।
सबसे पहले हम एक कोई बड़ा बर्तन ले लेंगे जिसमें हम बेसन का घोल तैयार करेंगे। और अब हम इसमें डालेंगे एक कप बेसन। अगर वेट से देखा जाए तो यहाँ पे मैंने 200 ग्राम बेसन लिया है।
थोड़ा सा हम इसमें हल्दी पाउडर डाल देंगे, स्वाद के अनुसार नमक। तो यहाँ पे मैं एक चम्मच नमक डाल रही हूँ, आप अपने स्वाद के अनुसार भी इसमें नमक डाल सकते हैं। और जो हमने इसके लिए मसाला तैयार करके रखा था उसे भी हम इस घोल में डाल देंगे, मिक्स कर लेंगे। और जार में जो बचा हुआ घोल है, यानी कि बचा हुआ मसाला है, उसे भी हम निकाल लेते हैं थोड़ा सा पानी डाल के। अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि बेसन में एक भी गिलठियाँ ना रह जाएं और हमारा जो घोल है वो बिल्कुल स्मूथ तैयार होना चाहिए, यानी कि चिकना घोल हमारा तैयार होना चाहिए। तभी हमारे पकौड़े ऊपर से काफ़ी क्रिस्पी बनेंगे, फूले फूले बनेंगे अगर हम इसे अच्छे से फेंटेंगे तो। और थोड़ा थोड़ा अब हम इसमें पानी डाल के इसका एक गाढ़ा घोल तैयार कर लेंगे। बहुत ज़्यादा पतला नहीं रखना है हमें घोल, हमें इसका घोल जो होता है वो थोड़ा गाढ़ा ही रखना होता है। तो थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इस प्रकार से हम इसका घोल तैयार कर लेंगे। और इस घोल को तैयार करने में मुझे पूरा एक कप पानी लगा है। तो ये घोल हमारा बनके तैयार है और घोल की कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं कि ये थोड़ी सी गाढ़ी है।
अगर आपका घोल ज़्यादा गाढ़ा है तो आप इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड कर सकते हैं। और जिस कप से मैंने बेसन लिया था उसी कप से मैंने पानी का भी मेजरिंग किया है, उसी कप से मैं पानी डाल रही हूँ। बेसन का हमारा घोल भी तैयार हो गया है और हमने आलू की स्टफिंग पहले ही बना के तैयार कर ली थी। तो घोल को हम एक तरफ रख देते हैं रेस्ट करने के लिए। मिश्रण हमारा ठंडा हो गया है तो थोड़ा सा मिश्रण हाथ में लेंगे और इस प्रकार से गोल आकार देते हुए दोनों हथेलियों के बीच में दबा के चपटा कर लेंगे। और ये जो हमारे पकौड़े का साइज़ है वो आप अपने हिसाब से थोड़े से छोटे और बड़े रख सकते हैं। और मैं यहाँ पे मीडियम साइज़ के पकौड़े बना रही हूँ। और कोई कोई लोग पकौड़े थोड़े बड़े खाना पसंद करते हैं तो आप अपने पसंद के हिसाब से पकौड़े का साइज़ रख सकते हैं, थोड़ा सा छोटा थोड़ा सा बड़ा, जैसा आप पसंद करते हैं। एक एक करके हम सभी को इसी प्रकार से छोटी-छोटी आलू की टिक्कियाँ बना के तैयार कर लेंगे और एक दूसरे प्लेट में रखते जाएंगे। अगर इस रेसिपी को बनाते समय आपको कोई भी समस्या आए तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि मैं जल्द से जल्द आपके सवालों का जवाब दे सकूं। तो ये मैंने कुछ छोटी-छोटी टिक्कियाँ पकौड़े बनाने के लिए तैयार कर ली हैं और चलते हैं इसे तलने के लिए। अब हम आलू की एक टिक्की लेंगे और जो हमने बेसन का घोल तैयार करके रखा था उसमें डाल के इस प्रकार से इसे अच्छे से कोट कर लेंगे। और आप देख सकते हैं कि बेसन का जो घोल है आलू की टिक्की के ऊपर अच्छे से कोट हो गया है। तो अब हम इसे तेल में डाल देते हैं। पकौड़े तलते समय तेल हमारा अच्छा गर्म होना चाहिए और आप देख सकते हैं कि तेल में बबल्स आ रहे हैं, यानी कि तेल हमारा बिल्कुल परफेक्ट गर्म है। और एक एक करके इसी प्रकार से हम बेसन में आलू को डिप करके निकाल लेंगे और तेल में डालते जाएंगे। आप अगर चाहें तो इसे हाथ से डाल लें, अगर हाथ से डालने में दिक्कत हो रही है तो आप चम्मच से भी इसे डाल सकते हैं इस प्रकार से। गैस का आंच अब हम मीडियम कर देंगे और इसे तब तक एक तरफ से सिकने के लिए छोड़ देंगे जब तक ये नीचे से हल्के से सुनहरे ना हो जाएं। और अब हम इसे पलट के देख लेते हैं कि ये हल्के से सुनहरे हुए हैं कि नहीं। ये देखिए हमारे जो पकौड़े हैं ये ऊपर से फूलने लगे हैं, यानी कि हमारा जो बेसन का घोल था वो बिल्कुल परफेक्ट था, बिना सोडा के भी ये अच्छे से फूल रहे हैं। और पलट के इसे हम दूसरी तरफ से भी तल लेंगे। और ये जो पकौड़े हैं वो ऊपर से काफ़ी क्रिस्पी होते हैं क्योंकि हमने इसमें चावल पीसा है और अंदर से ये बहुत ही सॉफ्ट होते हैं क्योंकि हमने उबले हुए आलू की स्टफिंग का इस्तेमाल किया है। तो इस प्रोसेस से आप एक बार इस पकौड़े को बना के देखें, मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। तो दोनों तरफ से इसे अच्छा, आ, हल्का सुनहरा कलर आने तक तल लेंगे। और ये हमारे पकौड़े दोनों तरफ से अच्छे सुनहरे हो गए हैं। तो इसे अब हम एक दूसरे प्लेट में निकाल लेते हैं। आप इस पकौड़े को अपनी मनपसंद चटनी के साथ सर्व करें, चाहें तो आप इसे धनिया की चटनी के साथ सर्व करके देखें, आपको ये बहुत ही अच्छा लगेगा। और धनिया की जो चटनी की रेसिपी है मैंने अपने चैनल पर डाल रखी है, उसे देख सकते हैं। वीडियो के लास्ट में मैंने उसका लिंक डाल रखा है, क्लिक करके आप उसे आसानी से देख सकते हैं। और इस पकौड़े को जो तलने में तेल लगता है बस उतना ही तेल लगता है, अंदर से ये बिल्कुल भी ऑयली नहीं होते हैं।
सभी को खिलाएं। रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक मेरे उत्साह को और भी ज़्यादा बढ़ाता है, जिसकी वजह से मैं और नई रेसिपीज़ आपके साथ शेयर करती हूँ। मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ रेसिपी मंत्रा में, तब तक के लिए बाय बाय।